jharkhand आदिवासी बहुल राज्य है। यहाँ पे 27 प्रतिशत आदिवासी रहते हैं और एक आम धारणा है, लोग मानते हैं कि jharkhand पिछड़ा राज्य है। खासकर आदिवासियों को लेकर ये धारणा है कि आ, कला के क्षेत्र में, आर्ट के क्षेत्र में, फिल्म मेकिंग के क्षेत्र में, इन चीज़ों में आदिवासी पीछे रहते हैं। लेकिन अब ये धारणा टूटने लगी है और ranchi के सुदूरवर्ती एक गांव, एक क्षेत्र बुंडू, बुंडू से मुझे याद आता है जब भी किसी व्यक्ति को ranchi में कहना होता है कि वो बेवकूफ़ है तो लोग चिढ़ाने के मकसद से कहते हैं कि तुम बुंडू तमाड़ से हो क्या। लेकिन आज वो तमाम धारणाएं टूट रही हैं, अब टूट रही हैं और उसका एक उदाहरण जो इसी चीज़ को सत्यापित करता है, ये हमारे सामने है, हमारे पास है। और आज हम सौरभ मुंडा से बातचीत करने जा रहे हैं। सौरभ मुंडा का परिचय यूँ तो सौरभ बुंडू से है, ranchi विश्वविद्यालय से इन्होंने एमए की पढ़ाई की है मास कम्युनिकेशन लेकर, और वर्तमान में हमारे बात करने का संदर्भ है कि सौरभ FTII का की परीक्षा पास कर चुके हैं, मेरिट लिस्ट में नाम आ गया है और अब तीन सालों के लिए सौरभ FTII में जाकर पढ़ाई करेंगे और वहाँ से फिल्म में निर्देशन का यानी कि डायरेक्शन का कोर्स करेंगे। सौरभ, स्वागत है आपका TheFollowup के स्टूडियो में।
सबसे पहले तो TheFollowup और विवेक को धन्यवाद कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाया है।
आपको भी बहुत बहुत बधाई आ, कि मैं बताऊं दर्शकों को सिर्फ दस सीट होते हैं FTII में, यानी कि पूरे देश भर से साल में सिर्फ दस लोगों का सिलेक्शन होता है, जिसके बाद उन दस लोगों को यह मौका मिल पाता है कि FTII में यानी कि फिल्म इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में जाकर, film and television institute of India में जाकर पढ़ाई कर सके। सबसे पहले तो किस तरह की तैयारियां रही, क्या कुछ हुआ, और उसके बाद फिर आपके हम बाकी संघर्ष के बारे में जानेंगे। परीक्षा का फॉर्मेट क्या था, तैयारियां किस तरह की रही और कितना मुश्किल था ये चीज़ क्लियर करना, सिर्फ दस सीटें।
अगर देखा जाए तो ये मुश्किल तो था क्योंकि सीटें बहुत कम हैं, जैसा कि आपने बताया कि दस सीटें ही हैं, तो ये कंपटीशन टफ था। लेकिन अगर मेरा मानना ये है कि अगर आप डिसिप्लिन्ड वे में अगर आप किसी भी चीज़ के लिए तैयारी करते हैं तो एक ना एक दिन वो आपको ज़रूर मिलेगी। तो मैंने भी कुछ इसी तरह से तैयारी की थी। एक्चुअली ये मेरा थर्ड अटैम्प्ट था। पहले दो बार मैंने इसका एग्ज़ाम दिया था, लेकिन दोनों बार मुझे सक्सेस नहीं मिल पाई थी। तो फिर लास्ट ईयर मैंने एक वर्कशॉप ज्वाइन किया था सेंट जेवियर्स कॉलेज में ही, तो वहाँ पे मेरी मुलाकात हुई थी श्री प्रकाश सर से, तो उन्हीं के गाइडेंस के अंडर रहकर मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी और मुझे लगता है कि वहाँ से मैंने वो चीज़ें सीखी जो मुझे शायद और कहीं सीखने को नहीं मिल सकती थी। और वो जो दस दिन का जो वर्कशॉप था वो बहुत बड़ा एक रोल प्ले करता है मेरे सक्सेस में। मैंने वहाँ से निरंजन कुजूर सर से भी मेरी मुलाकात मुलाकात हुई और उन्होंने भी मुझे थ्रू आउट द टाइम बहुत गाइड किया है। और मेरे एंट्रेंस एग्ज़ाम जब मैंने क्लियर किया तो फिर सौरभ हांसदा जो कि अभी Satyajit Ray film and television institute में डायरेक्शन की पढ़ाई कर रहे हैं, उन्होंने भी बहुत मेरी मदद की थी। तो इस तरह से देखा जाए तो एक यह एक कोलैबोरेटिव वर्क था, बहुत सारे लोगों ने मुझे मदद किया इस इस मुकाम तक पहुंचने में, तो उनको भी एक बार धन्यवाद मेरे दिल, दिल से।
अच्छा, ये जो चूँकि दस सीटें हैं तो मैं बताइए कि जो FTII में अगर कोई जाता है कोई व्यक्ति तो दस सीटें सिर्फ, तो बाकी और क्या-क्या कोर्सेज हैं और किस तरह की पढ़ाई वहाँ पे होगी? क्योंकि आपको आइडिया होगा आप वहाँ जाने वाले।
जी। अ, <clears throat> वहाँ पे एक्चुअली दो विंग्स है, एक टीवी विंग है और एक फिल्म विंग है। तो फिल्म विंग में कुल मिलाकर सात कोर्स हैं, जिसमें कि एक्टिंग है, सिनेमेटोग्राफी है, आर्ट आर्ट डिज़ाइनिंग है और एडिटिंग भी है, स्क्रीन प्ले राइटिंग है और direction and screen play writing है। और टीवी विंग में चार कोर्सेस है जो शायद वन ईयर कोर्सेस है, जबकि फिल्म विंग के जितने भी सात कोर्स है वो three year PG diploma courses है।
तो सात कोर्स यानी कि सभी कोर्सेज में दस दस सीटें, सत्तर सीटें टोटल, एक एक कोर्स जो एक साल का चलेगा।
जी।
तैयारियां कैसी रही, कितना मुश्किल था, मतलब पढ़ाई क्या क्या करना पड़ा आपको,
हम्म,
मानी कि किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं? क्या अगर जो लोग देख रहे हैं, चूँकि बहुत बड़ी संख्या में युवा हमें देखते हैं TheFollowup में, उनमें से कुछ लोग होंगे जो फिल्म मेकिंग में अपना करियर देखते होंगे, तो आप ये बताएं कि किस तरह क्या क्या आपने, जैसे आप थर्ड अटैम्प्ट, आप तीसरी बार अटैम्प्ट किए, क्या किताबें पढ़नी पड़ी, किस तरह की फिल्में देखनी पड़ी, क्या?
अगर एग्ज़ाम के पैटर्न की बात की जाए तो कुल हंड्रेड मार्क्स के एग्ज़ाम एग्ज़ाम थी ये, जिसमें थर्टी क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव थे और सेवेंटी सब्जेक्टिव थे। और जो थर्टी क्वेश्चन थे उसमें भी दो पार्ट था, मतलब कि एक फिफ्टीन क्वेश्चंस फिल्म से थे, film history, film theory, world cinema, इन सब चीज़ों से क्वेश्चंस थी। और जो पंद्रह क्वेश्चन थे वो जनरल नॉलेज कह सकते हैं। और जो सेवेंटी मार्क्स के जो क्वेश्चन थे वो सिचुएशनल थे, मतलब कि कुछ सिचुएशन दिए गए थे उन पे कोई स्टोरी लिखनी थी, कुछ डायलॉग्स लिखने थे, आ, कुछ सीन्स को बस इमेज के थ्रू इलोबरेट करना था, तो इस तरह के क्वेश्चंस थे।
एक स्कूल जो देती है बेहतर शिक्षा और बच्चों के संपूर्ण विकास का वादा। Vivekananda Vidya Mandir school, sector two, Dhurwa, ranchi.
Saurabh, जैसा मैंने अपनी अपने इंट्रो में एक बात कही कि jharkhand के खासकर आदिवासियों को, आप भी एक आदिवासी हैं, आप मुंडा ट्राइब से आते हैं, तो एक ये धारणा बनी है कि उस तरह से इनरिच नहीं होते हैं आर्ट को लेकर या फिल्म मेकिंग को लेकर। अब ये धारणा टूट रही है और आप उसमें एक महत्वपूर्ण कड़ी है, इस पर क्या कहना है आपका कि ऐसा वाकई है, और अगर अब ये टूट रहा है इसकी क्या वजह है?
नहीं, मेरा ऐसा नहीं मानना है। मतलब मेरा ऐसा मानना है कि जितने भी ट्राइब्स हैं jharkhand में, वो मुझे लगता है कि वो आर्ट्स आर्ट के बहुत करीब हैं। मतलब कि बहुत सारे आर्ट फॉर्म हैं जो कि आज से कुछ सालों पहले उनसे उन लोगों का जुड़ाव था, लेकिन अभी लगता है कि ये चीज़ आज के यूथ में कम देखने को मिलती है। तो ये कहना थोड़ा गलत होगा कि आर्ट्स के साथ इनका लगाव नहीं है। मतलब
स्पेशली फिल्म मेकिंग को लेकर।
बहुत कम चेहरे मिलते हैं ट्राइब ट्राइबल चाहे कहीं भी, सिर्फ jharkhand ही नहीं, देश भर में जितने भी ट्राइब है, फिल्म मेकिंग में बहुत कम प्रतिनिधित्व जो उनका है, रिप्रेजेंटेटिव है, वो कम है थोड़ा सा।
हाँ, ये नहीं, बस फिल्म मेकिंग ही नहीं, अगर आप कोई भी एक एक रिप्यूटेटेड पोजीशन की बात करेंगे तो वहाँ पे ट्राइबल्स कम ही देखने को मिलते हैं। तो हाँ, ये बात सही है कि फ़िल्म मेकिंग से फील्ड में ट्राइबल्स लोग बहुत कम आते हैं।
इसमें इस तरह में आपकी भूमिका बहुत बड़ी हो जाती है क्योंकि आप खुद एक ट्राइबल फैमिली से, खासकर jharkhand से, जहाँ खुद फिल्म मेकिंग बहुत इनरिच नहीं है। जब भी फिल्म मेकिंग की बात हुई तो हम मुंबई, कुछ दिल्ली या कोलकाता इस सब बारे में सोचते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते भी हैं। अब jharkhand से आपकी जिम्मेवारी बड़ी होगी कि चूँकि आप jharkhand से बिलोंग करते हैं और ख़ासकर आप जो मूलवासी की बात करते हैं कि चूँकि आप ट्राइबल हैं, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब आप कल को जब फिल्म मेकर बनेंगे, एक अच्छे डायरेक्टर बनेंगे, तो क्या लगता है किस तरह से इन चीज़ों को आप इनकलकेट या इनकॉर्पोरेट कर सकेंगे फिल्म मेकिंग में? क्या कोशिश होगी?
अ, मेरी कोशिश होगी कि जैसे मैं अपना कोर्स पूरा करता हूँ तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं यहाँ के जितने भी जो कल्चर है, जो भाषाएँ हैं, जो विलुप्त होने के कगार पे है, तो मैं उन सबको डॉक्यूमेंट करना चाहूँगा। क्योंकि अगर ये चीज़ें आज अभी अगर डॉक्यूमेंट नहीं की गई तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों के जो युवा पीढ़ी होंगे वे बस इनकी कहानियाँ सुनेंगे और आने वाले समय में शायद ये गायब भी हो सकते हैं। तो इनके संरक्षण के लिए हमें काम करना होगा और जो भी हम कहानियाँ कहेंगे या फिर मैं जो भी कहानियाँ कहूँगा वो मेरे अपने लोगों की कहानियाँ होंगी और मैं उनके साथ जस्टिस करूँगा कि जैसे कि अ, अभी एक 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 वेब सीरीज़ आई थी जामताड़ा, तो जो एक ट्राइबल बहुल क्षेत्र की कहानी है, लेकिन उस उस कहानी में ट्राइबल्स को दिखाया ही नहीं गया है, तो वहाँ के लोगों के साथ जस्टिस नहीं था ये। तो मैं चाहूँगा कि मैं इस तरह से काम करूँ कि वहाँ के लोगों के साथ जस्टिस हो पाए।
तो ये आपने बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण दिया। हम में से कई लोगों ने लगभग मतलब मैक्सिमम ऑफ अस हमने देखा होगा जामताड़ा, आपने देखी होगी, मैंने भी देखी है, आपने तो ऑफकोर्स देखी ही है। दर्शकों में से भी काफ़ी संख्या हुई जिन्होंने देखी होगी। और ये बहुत महत्वपूर्ण आपने बात कही कि हम में से सब लोग तारीफ़ करके निकल जाते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें जो छूटी हैं, जैसा आपने एक इंगित किया कि भाई जो वहाँ के ट्राइब्स हैं उनका कोई जिक्र फिल्म में नहीं है, तो वो होना चाहिए था आपको लगता है।
हाँ, होना चाहिए था।
और ऐसा jharkhand के तमाम चीज़ों पर जो बनता है उसमें भी होना चाहिए।
हाँ, मतलब एक जगह को अगर आप किसी फ़िल्म में दिखा रहे हैं तो अगर वहाँ की जो जो रियल चीज़ें हैं उन, उनको अगर आप नहीं दिखाएंगे तो फिर वो जस्टिस होगा ही नहीं। मतलब कि अगर जैसे कि
वासेपुर का एग्जाम्पल दे सकते हैं आप, जैसे उसमें मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक ये चीज़ को कोशिश की गई थी और इसीलिए शायद वासेपुर एक अलग तरह की फिल्म बनी।
हाँ, ये कह सकते हैं।
अच्छा, अ, मैं बताऊं कि सौरभ के पास दो ऑप्शंस थे, यानी कि इन्होंने दो चीज़ों में अप्लाई किया था FTII में, स्क्रीन प्ले के लिए भी, स्क्रिप्ट राइटिंग के लिए और डायरेक्शन के लिए, और इनका दोनों में हो गया। आपने स्क्रिप्ट राइटिंग को छोड़कर डायरेक्शन ही क्यों चुना, जबकि आपके पास दोनों विकल्प थे, दोनों में आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ गया?
डायरेक्शन एक ऐसा फील्ड है जो किसी भी फिल्म पे ज़्यादा कंट्रोल, मतलब एक डायरेक्टर का ज़्यादा कंट्रोल रहता है और इन्वॉल्वमेंट भी ज़्यादा रहता है। और मुझे शुरू से ही डायरेक्ट करने की इच्छा ज़्यादा थी, क्योंकि अ, मेरे अंदर जो भी कहानियाँ हैं या फिर मैंने आज तक अपने लाइफ में जो कुछ सीखा है, देखा है, जो भी ऑब्जर्व किया है, वो चीज़ें मैं अपने तरीके से तभी उस फिल्म में दिखा पाऊँगा जब मैं उसे डायरेक्ट करूँगा। अगर मैं उसे लिख अगर मैं कोई कहानी लिखता हूँ और उसे कोई और डायरेक्ट करता है तो वो उसे अपने तरीके से डायरेक्ट करेगा, तो जो एक एक सिग्नेचर टच होता है वो शायद नहीं मिल पाता। इसीलिए मैं अपने लोगों की कहानी अपने तरीके से कहना चाहता हूँ, इसीलिए मैं इस फील्ड को चूज़ कर रहा हूँ।
चलिए, अच्छी बात है। सौरभ, jharkhand में जो है वो फिल्म मेकिंग बहुत रिच नहीं है। कुछ लोग प्रयास कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन उस तरह की फिल्में नहीं बन पा रही हैं क्योंकि उस तरह का समर्थन भी नहीं मिल पा रहा है। एक तो सरकार के तरफ से जो मैं चाहूँगा आप बताएं कि क्या होना चाहिए जिससे कि jharkhand में फिल्म मेकिंग को थोड़ा बढ़ावा मिल सके, क्योंकि इतने प्रयास हुए भाई, फिल्म सिटी की बात हुई, ब्रांड एम्बेसडर बने अनुपम खेर, कुछ सतह पे दिख नहीं पाया। क्या होना चाहिए?
देखिए मुझे लगता है कि इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि आ, सरकार का जो रवैया है वो बहुत काफ़ी उदा, उदास उदासीन भरा है। मतलब यहाँ ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अच्छे कलाकार नहीं हैं या फिर यहाँ यहाँ लोगों में टैलेंट की कमी है। मतलब आ, बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जो कला होने के बावजूद अपने आप को निखार नहीं पाए, और इसका साफ रीज़न ये है कि सरकार उनको प्रोत्साहित करने में भी चूक रही है और मतलब यहाँ के युवाओं को इसमें कोई सिक्योरिटी नज़र नहीं आता है। मतलब वो उसे एज ए प्रोफेशन लेने से थोड़ा घबराते हैं, क्योंकि वो अपना सारा कुछ छोड़कर उसी में अपना पूरा दमखम झोंक दे रहे हैं और बदले में उन्हें कुछ भी नहीं मिल रहा है, तो फिर वो रिस्क क्यों लेंगे। हाँ, ये एक वजह है।
आप जब एक अच्छे डायरेक्टर बनेंगे तो आप jharkhand में अपने आप को देखते हैं दस बारह सालों के बाद या फिर मुंबई में देखते हैं, कहाँ देखते हैं?
ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है क्योंकि क्योंकि मैं अपनी पहचान दोनों जगह बनाना चाहता हूँ। मतलब आ, मैं jharkhand का हूँ, यहीं पला बड़ा हूँ, तो मैं इसे ऐसे छोड़ तो नहीं सकता हूँ, लेकिन आ, मैं चाहूँगा कि मैं मेन स्ट्रीम की भी कुछ फिल्में करूँ। तो मैं आ, मैं खुद को दोनों जगह देखता हूँ। हाँ।
ये अच्छी बात है। अच्छा, अभी जो एक नई तरह की फ़िल्में जो वेब सीरीजेज़ जब शुरू हुई है, खासकर एक दो साल में देखने को मिली या फिर लॉकडाउन में काफ़ी ज़्यादा चर्चित रही, जब फिल्में बंद हो गई, वेब सीरीजेज़ बहुत, आपको इसमें एक फ्यूचर दिखता है, आपको लगता है? क्योंकि बहुत लोग कहते हैं कि ये ये तरीका अलग है, फिल्म जो थिएटर वाली बात है बस वो मोबाइल के फ़ोन के स्क्रीन पर नहीं है, क्योंकि आप उस तरफ जा रहे हैं, डायरेक्शन की तरफ जा रहे हैं। क्या लगता है किसकी संभावनाएँ ज़्यादा हैं और इस पर क्या स्टैंड है आप?
नहीं देखिए, जहाँ तक वेब सीरीज़ की बात है तो ये एक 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 रिवोल्यूशन की तरह है। मतलब कि बहुत ऐसे फिल्म मेकर्स हैं, यंग फिल्म मेकर्स हैं जिनको मौका नहीं मिल पाता है कि वो अपनी फ़िल्मों को सिल्वर स्क्रीन पे ला सकें। तो जो वेब सीरीज़ का जो कंसेप्ट आया है ये उनको एक मौका देता है अपनी कहानियों को कहने का या फिर कोई भी चीज़ को पर्दे पे लाने का। तो मुझे लगता है कि ये एक अच्छी चीज़ है। जैसे कि मतलब हाँ, थोड़ा टफ होता है, मतलब कि अ, इनका प्रोडक्शन कॉस्ट से लेके सारा चीज़ मतलब उतना ज़्यादा ये इनका बजट भी उतना ज़्यादा नहीं होता है। तो मतलब एक छोटे से बजट में वो अपनी कहा हाँ, अच्छा कंटेंट अपनी कहानी को कह पाने में अगर सफल हो रहे हैं तो ये आ, मुझे लगता है कि अच्छी चीज़ है।
आपके पिता क्या करते हैं सौरभ?
आ, मेरे पिता एक टीचर थे जो अब रिटायर हो चुके हैं।
घर में और कौन कौन है आपके?
घर में वैसे तो हम तीन भाई बहन हैं। दीदी भैया दोनों की शादी हो गई है, अब मैं अभी बचा हुआ हूँ। माँ है, पिताजी है घर में।
तो बाकी बिफोर FTII अभी तक या कि आप ranchi यूनिवर्सिटी में पढ़े उसके पहले क्या है, थोड़ा बताएं कि मतलब आपका जो स्कूली और बाकी जो कॉलेज लाइफ रहा कहाँ कहाँ रहा?
आ, मैंने स्कूलिंग नेतरहाट रेसिडेंशियल स्कूल से की थी।
टेंथ कहाँ से हुआ?
दो हज़ार नौ दो हज़ार नौ में पास आउट हूँ। उसके बाद ट्वेल्थ मैंने गोस्सनर कॉलेज से किया। उसके बाद ग्रेजुएशन मैंने होटल मैनेजमेंट से किया था बीआईटी मेसरा से। फिर जब मैं बीआईटी मेसरा में था, एक्चुअली जब मैं थर्ड ईयर में था तभी मुझे फिल्म मेकिंग का कीड़ा काट चुका था। तो
आपने नौकरी भी छोड़ दी इस, इसलिए फिल्म मेकिंग के लिए?
हाँ, मैंने नौकरी भी छोड़ दी क्योंकि अगर आपका मन कहीं और लग जाता है तो फिर वहाँ से हटाना थोड़ा मुश्किल हो पाता है।
परिवार से प्रेशर नहीं था कि यार नौकरी कर रहे हो अब क्यों कहीं और जाना है?
हाँ, प्रेशर था, मतलब प्रेशर तो बहुत था, परिवार का था, बेसिकली परिवार का ही रहता है, बाकी लोग को तो इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन परिवार के साथ रहना है ज़िंदगी भर तो फिर उनको थोड़ा इग्नोर करना भी मुश्किल है। लेकिन ये भी एक है कि मगर आ, क्या बोलते हैं, एक सेटिस्फेक्शन होना चाहिए। अगर वो चीज़ आपको नहीं मिल रही तो फिर आप आ, आप आ, मुझे लगता है कि आप रोज़ मर मर के जिएंगे क्योंकि वो चीज़ आपको रोज़ खलेगी। आप रोज़ सुबह उठेंगे और आपको लगेगा कि मुझे कुछ और करना था, मैं कुछ और कर रहा हूँ। तो ये टीस हमेशा दिल में चुभते रहेगी। तो इससे अच्छा है कि आप थोड़ा माइंड मेकअप कर ले और उसी फील्ड में कूद पड़े और डट के सामना करें सब मुश्किलों का। और मुझे लगता है कि अगर सब चीज़ ठीक रहा तो आप आपको वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी जिस जिसकी आपने कभी इच्छा की होगी।
बड़ी बात थी कि आपने होटल मैनेजमेंट के लिए चार साल का कोर्स, उसके फिर दो साल नौकरी, मुझे लगता है छः साल।
नहीं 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 नौकरी मैंने कुछ ही महीने किए थे।
ठीक है, मैं चार पाँच साल का एक समय था जो आपने किसी और प्रोफेशन की तरफ बढ़ने की सोचा, फिर वो सब कुछ छोड़कर सिर्फ इसलिए कि आपका दिल कुछ और कहता था, आप फिर इसमें अब सेटिस्फेक्शन है?
हाँ, अब सेटिस्फेक्शन है।
तो देश के सबसे बेहतर, सबसे अच्छा फिल्म इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे आप जा रहे हैं। कब से क्लास शुरू हो रहा है वैसे?
अभी आ, बात हुई है कि मार्च से वो क्लासेस स्टार्ट करेंगे, लेकिन अभी ये श्योर नहीं है कि मोड ऑफ द क्लास क्या होगा, कि ऑनलाइन क्लासेस होंगी या फिर ट्रेडिशनल क्लासेस होंगी। वो हमें इन्फॉर्म करेंगे मुझे लगता है कुछ दिनों में।
लेकिन जब फिर कोविड का प्रभाव ख़त्म हो जाए तो फिर शायद आपको पुणे जाकर पढ़ाई करना पड़े।
हम्म, हम्म।
फिल्म मेकिंग में जो लोग करियर अपना देखते हैं, आखिरी दो शब्द कह दीजिए कि क्या वो करें और क्या नहीं करें, किन चीज़ों से बचना चाहिए और किन, चूँकि मैं देखता हूँ कि कुछ लोग फिल्म को बहुत ग्लैमर की तरह देखते हैं कि फिल्म में अगर जाना है तो हीरो बनना है तो बॉडी बनाओ और नहीं तो कैमरा लेकर घूमते रहो, लेकिन क्या बेसिक क्या है, किधर जाना चाहिए, वो जो पिलर्स हैं फिल्म मेकिंग के।
नहीं देखिए, मुझे लगता है कि इस इस सवाल का जवाब देने के लिए मेरा कद अभी उतना नहीं है। अभी तो मैंने बस स्टार्ट किया है, बस मैंने अभी इंस्टीट्यूट पे अपना कदम ही रखा है।
फिर भी आपसे क्योंकि बहुत जूनियर्स लोग देख रहे होंगे तो क्या कहेंगे कि किस तरह तैयारी करें और मतलब क्या देखें फिल्म मेकिंग को, किस तरह अपना नज़रिया क्या है फिल्म मेकिंग को?
फ़िल्म एक अ, एक बहुत ही एक ऐसा एक ऐसा मीडियम है जो आपको कनेक्ट कर सकता है। मतलब इसमें एक यूनिवर्सलिटी होती है, मतलब कि आप पर्दे पे दो कैरेक्टर को देख के आपको ऐसा लग सकता है कि वो आपकी ज़िंदगी चल रही है वहाँ पे। तो अगर आप रिलेट कर पाते हैं उन सब चीज़ों से तो मुझे लगता है कि तब वो सिनेमा सफल है।
jharkhand में इससे पहले भी कुछ आप जानते हैं लोग जो FTII में पढ़े हैं jharkhand से?
हाँ, सिराल मुर्मू सर हैं, उन्होंने काफ़ी मदद की मेरी throughout the orientation and interview process. तो आ, हाँ, उन्हीं को जानता हूँ पर्सनली। पर्सनली मतलब मिला तो नहीं हूँ, लेकिन फेसबुक के थ्रू उनसे बात हुई और उन्होंने काफ़ी गाइड किया मुझे।
दो चार शायद नाम हो और jharkhand से।
हाँ।
तो सौरभ मुंडा को बहुत बहुत शुभकामनाएं TheFollowup की टीम की तरफ से। ranchi से कुछ नाम हैं ऑलरेडी, उसमें से उस सूची में, उस लिस्ट में एक और नाम जुड़ गया है सौरभ कुमार मुंडा का, जो बुंडू की धरती से, जो बहुत सुदूरवर्ती ranchi जिला का एक क्षेत्र है, वहाँ से इन्होंने FTII तक का सफ़र पूरा किया है, तय किया है। और मैं इसमें एक चीज़ ये भी जोड़ सकता हूँ कि इनके जो क्लासेस का जो जर्नी रहा है नेतरहाट से लेकर आर यू तक, इसमें दो पड़ाव ऐसे रहे हैं जिससे मेरा भी नाम जुड़ा हुआ है, वो गोस्सनर कॉलेज है और ranchi यूनिवर्सिटी जहाँ से फ़िलहाल सौरभ पास हुए हैं, वो भी मेरे, मतलब मेरा अल्मा मैटर रहा है। तो TheFollowup की टीम से आपको बहुत बहुत बधाई और हम उम्मीद करते हैं कि सौरभ एक अच्छे फिल्म मेकर बने और जिस तरह की बात सौरभ कर रहे थे कि jharkhand की समस्याओं के इश्यूज़ को, कला को, संस्कृति को, भाषाओं को लेकर इनकी डॉक्यूमेंटेशन और फिल्मों का जो एक ये एक खाका तैयार कर रहे हैं उसमें ये कामयाब हो और jharkhand के धरती से एक बतौर निर्देशक एक सफल व्यक्तित्व के रूप में सौरभ निभे। बहुत बहुत शुभकामनाओं के साथ हम आपसे याद चाहते हैं। आप देख रहे हैं TheFollowup, अपने साथी सनी के साथ मैं विवेक। नमस्कार।
Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.